आज भारतीय शेयर बाजार ग्लोबल बाजार के दबाव के बावजूद बढ़त के साथ खुला, लेकिन तेज बिकवाली के बीच सेंसेक्स और निफ्टी नीचे आ गए। महाराष्ट्र में एनसीपी विधायक हसन मुशरिफ के कोल्हापुर घर पर भी प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी चल रही है। यह छापेमारी शुगर मिल भ्रष्टाचार मामले में की जा रही है। विश्व बैंक ने कहा है कि एक तरफ जहां ग्लोबल इकॉनमी मंदी के मुहाने पर खड़ी है, वहीं भारतीय अर्थव्यवस्था के 6.6 फीसदी की रफ्तार से आगे बढ़ने की संभावना है। उत्तराखंड के जोशीमठ में स्थिति और ज्यादा बिगड़ती जा रही है, जहां एक ही दिन में 45 और मकानों में दरारें आई हैं। पंजाब में पीसीएस अधिकारी अपने साथी की अवैध गिरफ्तारी के विरोध में सामूहिक अवकाश पर चले गए हैं। उधर मान सरकार ने चेतावनी दिया है कि अगर अधिकारी आज शाम तक काम पर नहीं लौटे तो सस्पेंड की कार्यवाही की जाएगी। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा के माछल सेक्टर में नियमित ऑपरेशन कार्यों में डटे जवानों की जीप बर्फ से फिसलकर गहरी खाई में गिर गई, जिसमें एक जेसीओ और दो अन्य रैंक के जवानों की मौत हो गई। सुप्रीम कोर्ट बिहार में जाति आधारित जनगणना कराने की बिहार सरकार की अधिसूचना को चुनौती देने वाली याचिका पर तत्काल सुनवाई करने के लिए सहमत हो गया है। अब तेरह जनवरी को सुनवाई होगी। मध्य प्रदेश के इंदौर में ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट का आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुभारंभ किया। कल तक होने वाले इस समिट में चौरासी देशों के चार सौ सैंतालीस अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि शामिल होंगे। इसके अलावा इसमें सभी जी ट्वेंटी के प्रतिनिधि, पाँच हजार से ज्यादा उद्योगपति और प्रतिनिधि भी शामिल हैं। प्रधानमंत्री आवासीय योजना के तहत जल्द ही वाराणसी में 250 निराश्रितों को छत मिलेगी। आवासों की चाबी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फरवरी में आयोजित कार्यक्रम में दिए जाने की उम्मीद है। तीन साल के अंतराल के बाद आज ऑटो एक्सपो की वापसी हो गई है। ऑटो एक्सपो को दो अलग अलग स्थानों पर आयोजित किया गया है। प्रगति मैदान, नई दिल्ली में ऑटो एक्सपो कंपोनेंट शो और ग्रेटर नोएडा में ऑटो एक्सपो मोटर शो। यह आयोजन 18 जनवरी तक चलेगा।